तो हाई एवरिवान, कैसे हो बचो आप सब? वेलकम टू मैज सीरीजी आज किस वीजियो में हम लोग ट्रिग्नमेट्री की सीरीज को आगे बढ़ाएंगे आज हम पढ़ेंगे ट्रिग्नमेट्री का लेक्चर टू ट्रिग्नमेट्री का इंट्रोडक्शन तो आपने पढ़ी लिया होगा आप समझ गए होगे कि इससे सुर्व बचों को डर लगता है ये इतनी डरावनी and difficult है नहीं इसके पहले की NCRT exercise की हम लोग बागी के question करें चले हम लोग थोड़ा सा revision देखते हैं कि ट्रिग्नमेट्री में हमने क्या-क्या पढ़ा था होता क्या है एक right angle triangle होता है जिसमें कि एक angle 90 degree का हो मान लीजे कि angle भी 90 degree का है और ये angle 90 से छोटा है मान लेते हैं इसका नाम theta है तो इस side को हम लोग कहते हैं base इस side को हम लोग कहते हैं perpendicular और इसको कहते हैं hypotenuse जिस भी side में ये दो angles होंगे 90 और ये वाला angle वो base होगा इन केस हमारा theta यहाँ है तब इस case में ये base हो जाएगा ये perpendicular हो जाएगा और ये hypotenuse हो जाएगा ट्रिग्नमेट्री के कहानी में ये तीन character बहुत important है base, perpendicular and hypotenuse अगर हम perpendicular की length में से hypotenuse की length को divide कर दे तो हमें trigly Davidson का पहला ratio मिल जाता है sine theta यानि की sine theta आमारा क्या हुआ YH, perpendicular upon hypotenuse cos theta आमारा क्या हुआ base upon hypotenuse 10th theta आमारा क्या हुआ perpendicular upon base complications theta आमारा क्या हुआ ये sine का उल्टा होता है जो आप sign में बोले थे उसको पलट दीजे से थिटा होता है स्टार्टिंग के लिए इतना ही काफी है कि छह रेशो होते हैं और उनकी वेल्यू ये होती है और अब हम लोग रेटी है NCRT exercise 1.1 के आगे की questions करने के लिए तो चलिए शुरू करते हैं तो बचो ये आपका question number 6 है और इस 6 question में देखी जिसमें मैं समझा देती हूँ पहले question क्या है If angle A and angle B are acute angles यानि 90 से कम है Right triangle में 2 acute angles होते हैं और एक 90 degree का होता है तो इन्होंने का है कि A, B, C कोई triangle है जिसमें angle A और B acute है इसका मतलब यहाँ पे क्या लेना है B A और B acute है इसका मतलब 90 degree कौन सा वाला होगा C right angle होगा तो यहाँ पे अपन को C लेना है चिक, according to situation वैसे generally अपन B right angle लेते थे लेकिन यहाँ पे इसने का है कि नहीं A और B acute है तो इसलिए हमारे diagram ऐसा बनेगा अब वो इन्होंने का है कि A और B acute है इस triangle में एक और property दी हुई है एक और special बात दी हुई है कि इस triangle में जो cos A की value है वो cos B के equal है तो यहाँ पे हम लोग सबसे पहले क्या करते है cos A निकाल लेते है इन triangle ABC इस triangle में सबसे पहले हम लोग cos B की value निकाल लेते है Let's find cos A and cos B अब सब जानते हो कि trigonometry में cos theta होता क्या है based upon hypotenuse लेकिन ध्यान से A angle लेना है A यानि theta यहाँ है तो base कौन होगा? तुम बताओ अगर angle A लेना है तो base कहाँ है? angle AC AC? तो base upon hypotenuse होता है तो base अपनका AC है upon hypotenuse यानि कि AB तो यानि कि तुम्हें प्रतर चल गया है कि जो cos A है वो AC upon AB है Now change the angle और cos B निकाल लिए Now find cos B तो बताओ ये बचो cos B क्या होगा? अब base ये हो जाएगा तो हो जाएगा base base upon hypotenuse BC upon AB ठीक है cos A भी निकाल लिया cos B भी निकाल लिया अब यहां दिया हुआ इस question में as it is given as जैसे कि उन्होंने दिया हुआ है cos A is equal to cos B cos A cos B दिया हुआ है अब cos A तुम निकाले हो AC upon AB और cos B तुम निकाले हो BC upon AB दोनों साइट से AB AB cancel cancellation के बात क्या बसता है? AC is equal to BC अब बचो class 9 में अब आगई class 9 की जुमरतर कुछ पढ़ा था आपने किसी भी ट्राइंगल में if sides are equal then angles would be equal angle opposite to equal sides of a triangle are equal ठोरम 7.1 ठीक है? AC is equal to AB therefore तो अगर AC BC के equalize का मतलब angle A angle B के equal होगा तो angle A equals to angle B ठीक है? अब हम सोचते है अब क्या proof करना है? अरे यही तो proof करना था angle A equal to angle B ठीक है? अब थीयोरम मेंशन कर देंगे कि भाई यह कैसे आ गया? क्या दिखेंगे? क्लास नाइफ थीयोरम angles opposite to equal sides of a triangle are equal of a triangle are equal इसको पूरा लिख लेंगे कि angles opposite to equal sides of a triangle are equal therefore angle A equals to angle B hence proved और इसलिए यह proof होता है यहां से देखिए question number 7 में क्या दिया है? यहां पर cot theta दिया है 7 by 8 and evaluate और हमें fine करनी है दो चीज़े निकालने है यहां पर एक तो यह पूरा और दूसरा cot square theta ठीक है? तो इस question को हम ऐसे लेंगे कि भाई cot theta दिया है पहले हम लोग sin theta निकालेंगे so let's make a right triangle suppose triangle's name is ABC यह angle यहां पर ठीका है अच्छा अब बच्चों यहां से अपन solution चलो करते है तो देखिए यहां पर इन्होंने cot theta दिया है cot theta is 7 by 8 cot होता क्या है? base upon perpendicular 7 by 8 यानि कि base 7 है और perpendicular 8 यहां पर 7 और यहां पर 8 लिख लेते हैं दो साइड मालू में तीसरा निकालना है using pythagoras चुरब in triangle a b c a c square is equal to a b square plus b c square pythagoras चुरब क्या है? triangle में high footness square perpendicular square plus base square के equal होता है अब value रख देंगे तो यह a b आपका 8 है और b c आपका 7 है 8 square 64 7 square 49 113 not a perfect square और इसलिए a c मिलेगा root over 113 तो बच्चो आपको यह hypotenuse मिल चुका है root 113 hypotenuse भी मिल गया तीनों साइड मिल चुके हैं तो अब पहले हम लोग sin theta निकाल लेते है sin theta क्या होगा sin theta होता है p by h sin theta p by h तो a b upon a b upon a c यानि की 8 upon root 113 ठीक है cos theta होता है base upon hypotenuse यानि की b c upon a c यानि की 7 upon root 113 sin theta cos theta मिल चुका है अब रखेंगे value now अभी आपको चाहिए है 1 plus sin theta 1 minus sin theta और नीचे में 1 plus cos theta 1 minus cos theta let's put the values तो 1 plus sin theta sin theta किता आया है 8 upon root 113 रख दीए फिर in second bracket 1 minus sin theta 1 minus sin theta upon 1 plus cos theta यानि 7 upon root 113 और यहाँ 1 minus 7 upon root 113 तो बच्चों हमने values रख दी है ठीक थोड़ा complicated लग रहा है कि कैसे स्वाल करेंगे लेकिन identity लगा लीजिए algebra की क्या होता? कुन सी? जहां से सब लोग देखेंगे भी a plus b a minus b easy हो जाएगा identity से a plus b into a minus b होता है a square तो 1 का square बानी होगा minus b square फिर से देखेंगा a plus b into a minus b is a square minus b square and what's your b? 8 upon root 113 का square upon और ऐसा ही कुछ यहां भी होगा a plus b into a minus b is a square minus b square क्या होगा? 1 minus 8 का square 64 upon root 113 का square क्या होगा? याद रखिए root x का square is x root और square हमेशा कट जाते हैं तो यहां पे 8 का square 64 होगा? जब इसका square हो नीचे वाले का तो root और square कट गया 113 होगा और नीचे में यही हुआ यहां पे भी 1 minus 7 square 49 इसका square 113 नाओ थोड़ा सा स्कोर सॉल करना है LCM लेके बचो इनको दोनों का LCM क्या होगा? 113 होगा 113 इस 1 के साथ इन 2 होगा 1 का मुझी भी यहां होगा upon यहां पे भी ऐसे ही हुआ इन दोनों का LCM 113 113 इन 2 हुआ 1 का मुल्टिप्ला इधर हुआ अब कुछ कैंसिल होगा 113, 113 कैंसिल अब जो बचा है उसको लिख लेते हैं 113 माइनस 64 होता है 49 113 माइनस 49 होता है 64 देख सकते हैं कि यह आ रहा है 49 अपान 64 पहला आंसर आपको मिल गया है और दूसरा आंसर कोई बहुत बड़ा नहीं है दूसरा क्या चीज है दूसरे नंबर पर क्या पूछा था इसलिए आपन को कॉट देखिए क्या निकाला है कॉट स्क्वाइर थीटा कॉट स्क्वाइर थीटा मतलब कि कॉट थीटा और उसका स्क्वाइर तो कॉट थीटा थो हमें कोशन में दिया ही है कितना दिया था तो यह ठीटा पन को कितना दिया था 7 by 8 तो 7 by 8 का स्क्वार तो 7 का स्क्वार 8 का स्क्वार देख सकते हैं कि पहला अंसर दूसरा अंसर दोनों सेम आ रहा है तो that is how to do this question यहनि कि concept वही था, एक दिया है बाकी के निकालना लेकिन इसमें रखना रखना था पुट करके complication बढ़ा दिया गया था बाकी वही था, ठीक, तो now you can write चलिए, बचो यह है question number 8 in this question number 8, यहां में लिखा है if cot a is equal to 4 if 3 cot a is equal to 4 अगर 3 cot a 4 है then check whether, check करिए कि यह जो value है वो इसके equal है कि नहीं तो एक चीज़ तो पता चल गई हमको कि cot a की value क्या दी हुई है 4 by 3 तो ऐसा ना देखे कि cot theta is 4 by 3 इन्होंने ऐसे format में दे दिया था तो हमें पता चल गए कि cot a यहां पे 4 by 3 है, अब यह कैसा question है एक trigonometric ratio दिया है और आपको 10 निकालना है, cos निकालना है, sign निकालना है और चेक करना ही दोनों equal है कि नहीं ठीक है तो वही काम चालू होता है cot क्या होता है base upon perpendicular 4 by 3 right triangle बनाएंगे यह हमने a ले लिया है, b ले लिया है, या c ले लिया है ठीक है cot a, base upon perpendicular तो base कितना होगा? 4 perpendicular 3 hypotenuse अभी पहले निकालना है तो in triangle a, b, c use pythagoras theorem a, c square is equal to a, b square plus b, c square a, b is 4 b, c is 3 16 plus 9 25 therefore a, c is equal to root 25 यानि ki 5 तो अब यह आपको 5 मिल चुका है now we got all three sides of a right triangle अब पहले देख लो अच्छे से कि क्या-क्या निकालना है सब तो नहीं निकालने बोला है 10 10 तो इसी cot का उल्टा होदाएगा so if cot is 4 by 3 therefore 10 a is 3 by 4 चलिए और क्या-क्या निकालना है sin a sin a होता है p by h और यहाँ पे p है b, c by a, c यानि कि 3 by 5 अब निकाल लेते हैं cos a, b cos a, base upon hypotenuse यानि कि a, b upon a, c यानि कि 4 by 5 तो देख सेक्व क्यों बचो sin, cos, 10 सब मिल चुका है just हमें वहाँ पे रखना है put करके चेक कर लेते हैं तो सबसे पहले हम लोग चेक करेंगे कि 1 minus 10 square a upon 1 plus 10 square a की value क्या है पहले इसमें value रखी जाएगी 1 minus 10 a, कितना आया था? 3 by 4 रखी जाए value, 3 by 4 उसमें रख देना है अब करेंगे इसे solve 3 काई square 9 4 काई square 16 3 काई square 9 4 काई square 16 16 Lcm 16 का multiply यहाँ 1 का multiply वहाँ फिर यहाँ पे भी 16 Lcm 16 plus 9 16 16 cancel अब बच्टा है आपके पास जो कुछ भी वो लिख लीजिए 16 minus 9, 7 और 16 plus 9, 25 तो बच्चो आपका पहला जो अंसर है 1 minus 10 square A upon 1 plus 10 square A वो कितना आ रहा है 7 upon 25 ऐसे ही दूसरा भी निकालना है इतना लिखिए तो आपका यह first मिल गया है अब second पार निकलते है बच्चो second क्या है now अब क्या निकालना है cos square A minus sin square A तो बस जो आपको value मिली है cos sign की वो रखना है cos कितना मिला था आपको cos मिला था 4 by 5 और sin 3 by 5 square कर देना है तो 4 का square 16 5 का square 25 3 का square 9 5 का square 25 अब 25 स्यम 16 minus 9 7 तो देख सकते है की first वाला भी 7 by 25 आया था second वाला भी 7 by 25 आया yes they are equal 1 minus 10 square A upon 1 plus 10 square A is equal to cos square A minus sine square A ठीक है तो ये है आपका question number 8 now question number 9 इसकी दो पार्ट्स है in triangle ABC right angle at Q यानि की angle Q 90 degree है ठीक है अच्छा sorry right Q कहा B दिखा मुझे अपनी वो Q क्यों लग गया right angle at B यानि की बचो angle B is 90 degree ये information दिये है कि right triangle है कोई उसमें angle B 90 degree है फिर साथ में दिया है 10 A 10 A is equal to 1 by root 3 10 A 1 by root 3 है तो आप right triangle बना लेंगे यहाँ ले लेते हैं A यहाँ ले लेते B यहाँ ले लेते C ठीक है 10 A 1 by root 3 है वहाँ लिया है A तो 10 A होता है बचो 10 theta is basically perpendicular upon base ठीक तो perpendicular 1 और base root 3 तो यहाँ पर base कौन है तो यहाँ root 3 लिख देना है perpendicular 1 hypotenuse निकालना है तुम लोग चाहते तो A यहाँ लिख लेते तो simple वाला हो जाता पर सकते ते वैसा ठीक है लेकिन ऐसा भी आपनको आदत होनी चाहिए now by Pythagoras theorem by Pythagoras theorem AC square is equal to AB square plus BC square तो आपका AB root 3 है BC 1 3 plus 1 AC square 4 है तो AC कितना होगा root over 4 यानी 2 तो यह मिल गया आपको 2 hypotenuse मिल गया अब इसने बोला क्या था कुछ चीजें निकालनी आए याँ पर first निकालना है जो find करने है value आपको that is sin A cos C plus cos A sin C यह इसने निकालने को बोला है ठीक है तो अब हम triangle मैंसे इसने निकाल के रख देंगे and solve कर लेंगे ठीक अलग से निकालने है अब डायरेट यहीं रखेंगे अब एक एक करके बचो आप लोग बताओगे इस triangle में आप सबसे पहले मुझे sin A बताएंगे हाँ sin A कि अब कर्पेंडिकुलर एंगल यहां अब से अब कर्पेंडी कुलर बाऊंगे अप ऑपों और यहीं आई पूं goodbye है अभी तो बेस बी-सी ही होगा बी-सी अपॉन एसी अब को से तुम बताओ ठीक है एबी अपॉन एसी और साइन सी हो जाएगा एबी अपॉन एसी अब सबके वैल्लियू रख देते हैं ठीक है तो ये बी-सी अपॉन बाई टू फिर ये हो जाएगा आपका 1 बाई टू प्लस अच्छा सेम तो है न अगलो और ये भी क्या है loot 3 root 3 by 2 और ये भी loot 3 by 2 तो ओन बाई 4 one 1 x 1 1, 2 2s are 4, root 3 x root 3 3, 2 2s are 4, 4 LCM, 3 plus 1 4, finally answer आजाएगा 1. तो जैसा बचों मैंने 1st बताया है, 2nd homework है, 2nd आप लोग कर लीजेगा. तो देखिए, अब तर हमने जैसे की देखा कि किसी triangle में, right triangle में 2 side मालूम होते थे, और 3 side हम Pythagoras निकालते थे, और हम लोग कोई भी trigonometric ratios निकाल सकते हैं. लेकिन जो हमारा question number 10 है, that is quite different, उसमें एक right triangle PQR दिया हुआ है, जिसमें की right angle Q पे है. इन right triangle PQR, right angle at Q, और इसमें 2 side नहीं दिये हैं, इसमें सिर्फ एक side की length मालूम है, एक side PQ की length जो है वो 5 cm भी हुई है. साथ में बागी की जो तो side है, PR plus QR, इन दोनों का sum कितना है, 25 cm दिया हुआ है. इसके बाद हमें निकालना है, sin P, cos P and 10 P, sin P, cos P and 10 P के value निकालने हैं. तो सबसे पहले हम लोग लिखेंगे, तो सबसे पहले हम लोग लिखेंगे, in triangle PQR, इस right triangle में, हमें मालूम नहीं है कि दोनो side कौन से है, exactly कोई side नहीं मालूम है, तो मान लेते हैं कि यह x है, इन दोनों का sum कितना है, 25, तो अगर बचो यह x है, तो दूसरा कितना हो जाएगा, 25 minus x, ठीक है, या तो आप इसे x मान लो, तो यह 25 minus x है, आप इसमें change कर सकते हो, ठीक है, तो अब हम लोग right triangle है, तो Pythagoras स्टरम लगा सकते हैं, तो इन देश ट्राइंगल, राइट ट्राइंगल, पी आर स्क्वाइर इसक्वाइर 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 इसक्वाइर, यहाँ पे हमने Pythagoras स्टरम एपलाई कर दिया, तो पी आर, पी आर कितना है, 25 minus x, और PQ कितना है, 5 है, और QR हमें मालूम नहीं है, x है, और अब हम इसे simplify कर लेंगे और x निकाल लेंगे, तो A minus B whole square, A square plus B square minus 2AB is equal to, 5 का square 25 plus x square, देखिए, यहाँ पे हमने कुछ नहीं किया, A minus B whole square से expand कर दिया, x square x square cancel, ठीक है, 25 का square होता है, 625, 25 to the 50, तो 50 x, और यह हो गया 25, अब अपनको x निकालना है, तो हम लोग क्या करेंगे, जो 50 x है, उसको उधर भेज देते हैं, तो minus 50 x उधर जाएगा, तो plus 50, और यह 625 है, यह 25 इधर आजाएगा, तो minus 25, अब 625 में से हमाई 25 minus हुआ, तो कितना हुआ, 600 हुआ, is equal to 50 x, यहाँ से आपका x मिल जाता है, 600 divided by 50, यानि कि x की value हो जाती है, आपकी 12, 60 by 5 यानि कि 12, यानि कि आपका जो base है, वो 12 है, अगर base 12 है, और इन दोनों का sum तो 25 था, तो PR कितना हो जाएगा, यहांा आपका 25-1 इक्स यानि कि 25-12 यानि कि 13 संटीमीटर ठीक है तो आपका यह जो हाइपोटोमेस है अब आपको मिल गया है यह 13 तो हम कोई भी रेशो निकाल सकते हैं आब यहां पर इन्होंने बौला긴 क्या-kyn. सबसे पहले मोग साइन भी कालते हैं जानि की कि यहां बेस और यह आपका परपेंडिय कुलर और हैं यानि की qr आपाण प्यार यानि की 12 by 13 च्छिक है अब तीसरा निकालना है 10P 10 होता है perpendicular upon base तो यह हो जाएगा 12 by 5 तो यह है इस question का solution ऐसे हमें इस question को करना है तो आई होप आपको समझ में आ गया हो अब हम लोग बात करते हैं कुछ MCQs की जो लास question में कुछ MCQs दिये हैं इसके पहले कि हम यह MCQs को या true-false question को करें आपको बस छोटी सी बात बताना चाहेंगे एंगल अब आगे हम लोग ट्रिग्ना बातरी में क्या पढ़ने माला है जो ठीटा है इसकी कुछ न कुछ वेल्यूस लेनी होगी 30 डिग्री हो जाएगा कभी चाहिक होगा तो याद रखिए साइन ठीटा जो होता है ना perpendicular upon hypotenuse होता है और hypotenuse हमेशा ट्राइंगल की बड़ी साइड होती है जैसे कि बड़ी साइड जब denominator में आएगी तो जो number होगा वो हमेशा fraction होगा 1 से कम होगा तो साइन ठीटा की value कभी भी 1 से बड़ी नहीं होती है हमेशा 1 से कम होती है क्योंकि उसका denominator में hypotenuse होता है जो कि longest side हो और ऐसा ही किसके साथ भी होता है cost के साथ भी होता है उसके denominator में भी longest side है तो sign और cost कभी 1 से बड़े हो ही नहीं सकते बहुत होगा तो 1 के equal होएंगे अगर ये दोनो equal हो जाए किसी special case में base और hypotenuse अगर equal हो जाए तो 1 हो जाएगा वो अगर आएवाईज उससे बड़े नहीं हो सकते sign और cost को छोड़के बाकी सब 1 से बड़े भी हो सकते चीक ये बात याद रहेगी अब हम लोग answer दे पाएंगे इसका first question है first 11 का first है the value of 10a कह रहा है कि 10 की value हमेशा 1 से छोटी होती है क्या ये सही है 10a is always less than 1 मैंने तो 2 के लिए बताया है साइन और cost 10 के लिए ऐसा नहीं होता है तो no it is first 10 can be more than 1 1 से बड़ा हो सकता है 10 second second में पूछ रहा है कि sec a की value 12 by 5 हो सकती है क्या for some angle a 12 by 5 फी 1 से बड़ा है तो क्या sec कभी 1 से बड़ा हो सकता है yes 2 ही नहीं हो सकता है sign और cost यह हो सकता है third cost a is a abbreviation used for the cosecant कह रहा है कि cost a का full name क्या है क्या यह है cosecant यह तुम पूर बताना है मैंने तुम लों को बता दिया है cost a क्या इसका short form है इसका short form क्या है cosec और cost का full name क्या था cosine था तो यह बात भी गलत है third में कह रहा है कि क्या इसका abbreviation cost का होता है no false है यह भी fourth court a is product of court and a बहुत ही जरूरी बात important बात जो तुमें जानना चाहिए जिसके लिए हमेशा student trigonometry में गलती करते है ध्यान से सुनिये कभी भी sign theta लिखा है बच्चों इधर देखिये तो इसका मतलब यह नहीं है कि sign और theta multiply हो रहा है यह मतलब नहीं है without theta this sign does not exist theta के बिना यह sign लिखा ही नहीं जा सकता कोई मतलब नहीं है and they are together यह पूरा एक है it is not product और इसलिए कभी आप बहुत common mistake होती है ऐसा trigonometry में बच्चे लोग अक्सर कर देते है theta theta cancel तो यह नहीं हो सकता because actually it is not product यह single है कुछ ठीक तो fourth वाला की product है ऐसा यह वाली बात भी wrong है हलाकि उसमें cot के लिए पूछा है cot is the product of cot and a no it is false and the last last में इन्होंने पूछा है sin a 4 by 3 हो सकता है क्या किसी angle पे 4 by 3 यानि की 1 से ज़्यादा कैसे पता चलता है की 1 से ज़्यादा है की छोटा है numerator अगर बड़ा है और denominator छोटा है तो वो 1 से बड़ा होगा ठीक है तो this is something greater than 1 1.3 something है तो क्या sign किसी angle पे 1 से बड़ा हो सकता है मैंने आपको शुरू में यह बता दिया था कि ऐसा नहीं हो सकता है sign कभी 1 से बड़ा नहीं हो सकता है तो this is also false तो आपके exercise complete होती है